असुर महानायक, हमारे गुप्तचर ने सूस्ता दी है, कि एक नहीं, तीन रथ हमरपुर की और बढ़ रहे हैं मात्र तीन रथ, हा महामंत्री कुटिलाक्ष, मात्र तीन रथ किन्तु प्रतेक रथ, एक संपूर्ण नगर के समान विशाल काए है अनेको सैनिकों के सैनि दल से सुसजित है, मैं स्वैम उनकी असाधारन विशालता का साक्षी बना हूँ अनेको सैनिक, अवश्य ही देवता उनके साथ सैनिक बन कर आ रहे होंगे नहीं, नहीं तो अवश्य त्री देवों ने उसका सैयोगी बनना सुईकार किया होगा त्री देवों और देवताओं को नहीं, वो सेना असंग के नारी और दाओं की है तुम्हारी सबा में तुम्हारी और पस्तिती में है साथ हास करने का तुम्हारी सास कैसे कर रहे हैं ये इसका कठोर ठर्ण दो नारी शक्ती एक नारी की नित्र तुम्हें अनेको नारी युधाओं की सिना अकरमन कर रहे हैं इसमें परियास और अठाहस का क्या कारण है कोई समझाएगा मुझे शमा करें असुर महानायक परंतु ये परियास नहीं तो और क्या है एक नारी अनेको प्रहमांडों की अधिपती महांतम असुर महानायक बंड़सुर जी को चुनोती देने का तुस्ताहस कर रही है और वो भी नारी योद्धाओं की दुर्बल सेना के साथ असमानता के इस युद्ध में शती हमारी नहीं उनकी ही होगी हाँ पिताश्री हमें कोई शती नहीं पहुंचेगी जैसे शुम्ब निशुम्ब को कोई शती नहीं पहुंची और जैसे महिशा सुर्भी आहत नहीं हुए नारी को शक्ति हीन समझने की मुर्गता मत करो शक्ति की स्रोत है वो अपार शक्ति जागरत कर सकती है और यहां जिसका आगमन हो रहा है वो कोई साधारन नहीं अबितु असुर गुरु शुक्राचार्य की अनुसार स्वयम दिवी पराशक्ति की रूप माता ललिता है इंदु असुर महानायक जिसका नाम ही ललिता हो वो तो कौमली होगी क्योंकि सत्त्य यही है यथा नाम तथा गुन हाँ हाँ आप बहुए दो बहुए टार में हुए को अबभी दो चुब हूए इचर बहुई को फब बहुए इतने बयानक संकीतों को उत्पन करने वाली अपने नाम की अनुरूप को मलतों का दापी नहीं है परंतु असुर महानायक ये भी तो हो सकता है कि ये मात्र उसकी एक माया हो मुझे कदापी ये विश्वास नहीं है कि एक नारी प्रिकट होते ही इतनी विशाल काई से न उत्पन कर दे समस्त ब्रह्मांडों में आप सर्वादिक शक्ती संपन हैं महांतम हैं आप जिसने आपको चुनोती देने का दुस्सा हस किया है उसके लिए यही उचित दंडोगा कि आप अपने सबसे दुर्बल असुर से उसे पराजित करवाएं असुर महानायक द्वारा कभी कभी अपने महामंत्रियों और सभासदों का उचित सुजाव स्विकार करना इतना तो चलता है तो फिर किसे भेजे हम असुर ब्रहताओ दुर्मत और कुरंद वो मुर्क मचे विश्वास नहीं कि वो ये कारे कर सकेंगे हाँ विश्वक्र, वो मुर्क तो हैं, परन्तु समर्थ भी और वैसे भी उन्हें एक नारी और उसकी सेना से ही तो सामना करना है दुर्मत और कुरंद दुर्मत और कुरंद अरे, हटो यहां से, तुमसे पूर्व यहां मैं आया था इसलिए भीतर भी मैं जाओंगा लेकिन तु तुमसे टकर तुमसे पूर्व मैं निचे गिरा था तो मैं जाओंगा रहा प्रथम गिरेत तुम होगे किन्तु अधिक निद्रा किसने ली है? मैंने और अधिक खर्राटे भी तो मैंने ली है चानलिस खर्राटे अंगा मैं प्रणाम असुर महानायक ए महानसुर महानायक इन दोनों महामूरकों को भेज कर कहीं हम अपना आपमान तो नहीं करा रहे हैं मेरा हाथ मेरा हाथ कहां गया? कहां थाना मैंने? मूर्ख हैं परंतु समर्थ भी कितनी देवरगति और शक्ति से अपने शत्रु का आखेट करते हैं ये देखिए महानायक जाओ तुम दोनों और अमरपुर की आर बढ़ते हुए रतों को रोको ये कारे तो मैं ही करूँगा असुर महानायक का प्रमुख सिवक जो बनना है मुझे मैं ये कारे में करूँगा मैं क्यों नुबना हुए उनकी दुस्री में महान करूँगा नहीं मैं करूँगा ये तो यहां साजाही नहीं रहे कदाचेत हमें दूसरे युद्धा को बेचना पड़ेगा असुर महानायक जो आपके आदेश का पालन करने में समर्थ हो मंतरी कुटि लाक्ष आपस में उलजकर ये अपना कार्याना बोल जाए इसे सुनिश्चित करने आप पे जाए इनके साथ जैसी आपकी आज्या महाना याग इन रथों पर तो मातर नारी ही आरुण है ये कार मुझे सौब दें नहीं इन नारियों का संहार तो मेरे ही फुशन हाथ से शोबा देगा नहीं मैं जाओंगा मैं जाओंगा नहीं मैं जाओंगा नहीं मैं जाओंगा शॉंद अधाजिक मुझे ही जाकर असुर महानायक पंडेस्वर जी को यहाँ बुलाना होगा नहीं नहीं उन्हें बुलाने के क्या हो शकता है हम दोनों आपस में क्रिडा से मिलने ले लेंगे! ले लेंगे ना? ले लेंगे! और क्रिडा में जो विजय होगा वही आगे जाएगा! देखो इस पत्थर का सपाड़ भाग चित! और यह खुदरा भाग पट! देखो पत्थर उचा ला! बोलो चित या पट! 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 मैं जाओगा! दुर मत जाएगा! नरी सेना को समाप्त करके आएगा! क्या भंडासुर को माता की शक्ति का तलिक भी आभास नहीं? जो उसने अपने सबसे दुर्बल योद्धा को उसे युद्ध के लिए भेज दिया? भंडासुर बहुत चतुर है भाईया! इसे भेजने के पीछे भी उसका कोई ना कोई उदेश अवश्य होगा! आज मैं और मेरे अस्त्र इनके रक्त से त्रिप्त हो जाएंगे! तुम जो भी हो मूर्टा मत करो! हट जाओ मेरे मार्ट से! आने था मेरे रक्त के तले कुचल जाओगे! नारी हो! नारी के समान व्यवहार करो! मैं एक अफसर देता हूँ! युद्ध की कामना त्याग कर यहां से लोट जाओ! अन्य था मैंने अपना कार प्रारंब किया! तो तुम सभी रथों पर कोई जीवित शेष नहीं बचेगा! शेष नहीं बचेगा! रुखिये देवी दंडीना था! आप सेना पती! अभी आपको वार करने की कोई आवश्यक्ता नहीं! सर प्रथम आप अन्य देवियों को उनके शौरे का परिचय देने देजी! देवी संपत करी! देवी संपत करी! करिव? प्रनाम माता विच्छे भगव क्या ये दुरमाद इस छोटी सी कटार से उस नारी उद्धा उस देवी का सामना करेगा? कटार हो अत्वा खड़क, इनके साथ युद्ध करने में तो अद्भुत कुशलता है दुरमत की, इस युद्ध को शेश होने में अधिक समय नहीं लगेगा? ये असोर इतना सहच क्यों है? जैसे उसे कोई भरही ना हो? इन बाड़ों को तुम मैं बड़ी सरहलता से निश्ट कर दूगा? तुम मैं इस खान का सामनाव नहीं नहीं है? इका सकोगे तो मेरी गती का परिचय तो तुम्हे हो ही गया होगा देवी इसके पहले कि तुम कुछ भी करो मेरा ये खडग अपना कार्य कर चुका होगा इसलिए अपने बचाव में कुछ भी करने का प्रयत्न ना करना असंभव ये कैसा चल किया इसले जिसे माता संपत करी रुखने पर बाद्य हो गई देव सिनापति कुमार कार्तिके ये असुर है असुर युद के नियमों का पालन करना इनकी प्रवर्ती नहीं ये तो चल स्वरूप पीछे से आक्रमन करते हैं सदेव चल को अपना बल बनाने में महारत प्रापथे हम ब्रादाओं को शतरु का संहार करना एक मातल लक्षा है जिसके हे तू शतरु के वार के प्रकार की चिंता किये बिना बस वार करते हैं हम अधदोर्श, इन दूर्मजी ने नियमों की सिमाओं को लांख कर इन देवियों को सिमाओं में बाथ दिया सावधान देवी मैंने कहा था ना मेरी गती ही मेरा परीचे है उसे चुनौती ना दीजिये दुर्मत का खडग है ये इसके प्रहार को रोकना इतना सरल नहीं अब गती नहीं दूर्गती बनेगी तुम्हारा परीचे अब गती नहीं दूर्मत का प्रहार व्यर्थकर उन्हीं हात कर रही है दिवित्थि जब अधर्म का सामना धर्म से होता है तो उसका अंत आरंब हो जाता है और अब दुर्मत के साथ भी वही हो रहा है जिस गती को तुम अपना परिचे अपनी विशेश सा कहते हो वो हम नारियों की शक्ति का एक साधार अंगोंड है दो तुछ नारी यह तुम नहीं तुम्हारा एंकार बोल रहा है जिसे मैं अभी अपने प्रहार से नश्ट कर दूँगा दोस्तासी असुर दंडिक तो तुम हो गया इतना दुस्सा हस तुम्हारा मेरे मुकर को ख्षाती पहुचाई तुम्हें संपत करी एक साधारन असुर सैनिक का वद किया तो क्या हुआ अब जैसे मुकुट को शती पहुचाई है वैसे ही इसके मस्तक पर वार कर इसका अंत करूँगा मैं मूर खसुर यह तुम्हारे मुस्कुराने का समय नहीं अपनी मृत्यू से भेग करने का समय है और जिसका अस्त्र का चुनाव तुमने स्वयम किया है अब मुझ पर वार करने का आउसर नहीं दूगा मैं तुम्हें मुझ पर जक्ति समुद्बावान बादा बादा चल और कपट से अरजित सामर्थ एक ऐसा चलावा है जिसका अंत धर्म रूपी स्तंब से टकराते ही हो जाता है